अस्सलाम वालेकुम। और दोस्तों कैसे हो? उम्मीद करते हैं खैरियत होंगे। दोस्तों जो लोग भी सऊदी अरब जाते हैं कमाने के लिए, काम करने के लिए, अक्सर देखा जाता है कि उनको मनपसंद काम यानी जो काम बोला गया है वो काम नहीं मिलता है, उनको किसी और काम में भेज दिया जाता है। मसलन अगर आपको किसी इस तरह में या फिर ड्राइवरी में भेजा गया, लेकिन वो आपको ले आकर डाल देंगे मजरे में या फिर किसी ऊँट या बकरी में डाल देंगे। तो ऐसी सूरत में लोग क्या करते हैं कि भाग जाते हैं। बहुत सारे लोग भाग भी जाते हैं कपिल के पास से, और बहुत सारे लोग किसी तरह से खुद न्याय लगवा लेते हैं या फिर अपने घर चले जाते हैं। लेकिन जो भाग जाते हैं तो क्या उनके लिए भाग कर काम करना सही है या कि फिर गलत है, या और अगर वो भाग गए तो उनके क्या फ़ायदा होगा उसमें और क्या नुकसान होगा, सारा डिटेल आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ताकि आप कभी अगर ख़राब काम मिल गया, सऊदी अरब में गए, कपिल ख़राब मिल गया, कपिल अच्छा नहीं मिला, परेशान करता है, तो आप अगर भागना चाहते हैं तो आपको आपका क्या नुकसान हो सकते हैं इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। तो इससे पहले अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी सेलेक्ट ऑल पे सेलेक्ट कर लें, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। चलिए अभी आपको बताते हैं कि सारा डिटेल आपको इस हालत में क्या करना चाहिए। मान लीजिए अगर आपका कपिल ख़राब निकला, आपका कपिल परेशान कर रहा है, आपका मनपसंद काम नहीं मिला, जो काम बोला गया था वो काम आपको नहीं मिला, तो इस सूरत में आप सोचते हैं कि मैं भाग जाऊं और भाग के पैसे कमा लूँ। बात ठीक है, आप अगर भाग कर जाएंगे आप पैसे कमा लेंगे, आप पैसे तो कमा लेंगे लेकिन कितना दिन कमा पाएंगे, साल, दो साल, तीन साल, कभी ना कभी तो आपको घर जाना ही पड़ेगा। लेकिन जैसे ही आप भागेंगे कपिल पीछे से आपका हुरूब लाल देगा। फिर आपको जब भी आप इंडिया वापस जाएंगे, चाहे किसी भी तरह जाएं, चाहे <coughs> एम्बेसी के जरिए जाएं या फिर जेल के जरिए जाएं, किसी भी जरिए जाएंगे, आपको तीन साल पाँच साल बैन हो जाएगा सऊदी अरब, फिर आप सऊदी अरब नहीं आ पाएंगे। और किसी किसी केस में तो परमानेंटली बैन भी करा देते हैं लोग। तो मान लीजिए अगर आप भाग कर काम करेंगे तो सबसे बड़ी फ़ायदा ये है कि आप पैसा कमा लेंगे, क्योंकि आपके ऊपर ना ही कोई कपिल रहेगा और ना ही कोई आपको पूछने वाला होगा, ना ही आपको इकामा का पैसा देना है, ना ही कपिल को पैसा देना है, कुछ नहीं देना, बस अपना काम करना, खाना है। आप साल, दो साल, तीन साल जितने दिन भी रहेंगे बहुत बढ़िया पैसा कमाएंगे। लेकिन जब आपको घर जाना होगा तो उसमें आपको थोड़ी परेशानी होगी, आपको एम्बेसी के चक्कर लगाने पड़ेंगे। एम्बेसी में जब आपका अपॉइंटमेंट आएगा, आप जब आपका नंबर आएगा तब एम्बेसी वाले आपको इंडिया वापस भेजेंगे, लेकिन आपको बैन कर दिया जाएगा तीन साल पाँच साल के लिए। तो तीन साल पाँच साल फिर आप घर पर बैठेंगे, फिर आपका सारा पैसा ख़त्म हो जाएगा। या अगर कोई बिजनेस ला लिए तो, तो आप कामयाब हो गए, नहीं तो फिर आपका सारा पैसा ख़त्म, बर्बाद हो जाएंगे आप। और <clears throat> सबसे बड़े नुकसान यह है कि अगर आप भाग गए इस कपिल के पास से तो आपका जो नुकसान होगा, सबसे बड़े नुकसान यह है कि अगर आपकी खुदा ना खास्ता अगर आपकी तबीयत ख़राब हो गई तो आपको इलाज भी बहुत मुश्किल से मिलेगा। और जब आप बड़े हॉस्पिटल में जाएंगे तो जाहिर सी बात है अगर वहाँ पर जाने जाते ही आप पकड़े जाएंगे तो फिर आपका इलाज होगा पुलिस की देख रेख में, फिर आपको तुरंत जेल में डाल दिया जाएगा ठीक होने के बाद जेल, और जेल के जरिए आपको तुरंत भेज दिया जाएगा। सबसे बड़े नुकसान आपका ये हो जाएगा।
तो इसलिए कोशिश करें कि जहाँ तक हो सके आप अगर कपिल आपका ख़राब मिल गया, काम अच्छा नहीं मिला, तो आप कोशिश करें कि या तो नकल कपाला ले लें, कपिल दे दे तो ज़्यादातर तो कपिल नकल कपाला देता नहीं। हालांकि ज़्यादातर कपिल नकल कपाला देते नहीं है, वो आप खुरुज भेज देते हैं, बहुत आसान वही होता है। सबसे ज़्यादा आसान यही है कि आप खुरुज चले जाएं और आप फिर दूसरे वीजे पर आ सकते हैं तुरंत। तो आप भाग कर जाएंगे, भागेंगे, फिर एम्बेसी के जरिए या फिर जेल के जरिए जाएंगे तो आपको पर तीन साल पाँच साल का बैन हो जाएगा, फिर आप नहीं जा सकते सऊदी अरब। ठीक है, ये तो आप नुकसान और फ़ायदे की बात समझ गए होंगे आप सारा कुछ। और अभी मैंने एक वीडियो बनाई थी कुछ दिन पहले, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि कैसे एजेंट ने उस बंदे को फंसा दिया था इस तरह का काम देकर, उसको बकरी चरवाना था, मजरे में रखा था। फिर अचानक मैंने जब ऑफिस वाले से बात किया तो वो बोला ठीक है मैं उसको वापस मंगा लेंगे, कोई बात नहीं है। लेकिन फिर ऑफिस वाले की मनमानी जानते ही आप, जब एक बार आदमी को भेज दिया तो फिर वो उसको पूछने वाला कोई नहीं होता है। फिर ऑफिस वाले ने भेज मंगा, वापस भी नहीं मंगाया। और फिर क्या किया, कपिल उस आदमी के साथ में झगड़ा किया, लड़ाई किया कि तुम ऐसा क्यों करते हो, तुमको काम करना पड़ेगा। कपिल मारा भी उस आदमी को, फिर वो आदमी भी भाग कर भाग गया। तो आप लोग भी थोड़ा ध्यान रखिए, सऊदी अरब आने से पहले बहुत एहतियात के तौर पर आइए, बहुत कुछ खोजबीन कर लीजिए, पहले सब कुछ क्लियर कर लीजिए अपने एजेंट से कि भाई मैं फंसा तो मैं तुमको फंसा दूंगा। उसको ज़्यादा धमकी देकर आइए ताकि वो आपका गलत वीज़ा ना दे, क्योंकि गलत वीज़ा आपका आपके हाथों मिल जाएगी। अगर आपका गलत वीज़ा पे आ गए सऊदी अरब तो आपकी ज़िंदगी भी बर्बाद हो जाएगी, आबाद नहीं होगी, बर्बाद हो जाएगी। तो इसलिए आप ध्यान से सऊदी अरब आए ताकि आने वाला वक्त आपके लिए अच्छा हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा आपको। पसंद आया तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।